नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल report Panda में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको 2024 में सुकन्या समृद्धि योजना खाता खोलना है तो यह मेरा वीडियो पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों बेटी होने के बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है पेरेंट्स को। जैसे टॉप क्वालिटी का एजुकेशन देना, फिर उसको अच्छे से अच्छे घर में शादी करना। जी हाँ दोस्तों, ये सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पेरेंट्स को पूरे करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती है, वो भी आजकल की महंगाई में, ये आपको भी अच्छी तरह से पता होगा। तो दोस्तों, इसी समस्या को दूर करने के लिए भारत सरकार ने बेटियों के लिए सुकन्या समृद्धि योजना स्कीम लॉन्च किया है। जी हाँ दोस्तों, इस स्कीम के बारे में मैं आपको बताऊंगा डिटेल्स में इस वीडियो के माध्यम से, जैसे क्या होगा इस स्कीम का क्राइटेरिया, इस स्कीम से जुड़ने के लिए बेटी का एज कितना होना चाहिए, कैसे इस स्कीम से जुड़ सकते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना में कितने बेटियों के लिए खाता खोल सकते हैं, क्या डॉक्यूमेंट्स जमा करना होगा, टैक्स में बेनिफिट्स मिलेगी कि नहीं मिलेगी, यह स्कीम कहाँ खुलवाना बेहतर होगा, पोस्ट ऑफिस में या बैंक में, और अगर कोई व्यक्ति एक हज़ार या दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार या पाँच हज़ार या फिर दस हज़ार मंथली जमा करता है इस स्कीम में पंद्रह सालों तक, तब उस व्यक्ति को कितना मिलेगा मैच्योरिटी पूरा होने पर। और जानेंगे दोस्तों S S Y scheme latest interest rate 2024 में अभी क्या चल रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस सारे सवालों का जवाब आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में बताऊंगा। और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता हूँ। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि सुकन्या समृद्धि योजना क्या है। जी हाँ दोस्तों, सुकन्या समृद्धि योजना का शुभारंभ हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत किया गया था। इस योजना के अंतर्गत देश की बेटियों के लिए बचत खाता खोला जाता है। इस योजना को सुकन्या समृद्धि खाता कहते हैं। इस योजना के तहत 10 साल से कम आयु की बेटी खाता खुलवाया जाता है, जिससे हम अपनी बिटिया के भविष्य के लिए बेहतर निवेश कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि इस अकाउंट को कहाँ खुलवाएं और क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। दोस्तों, Sukanya Samriddhi Yojana S S Y account किसी पोस्ट ऑफिस या कोई भी नेशनलाइज्ड बैंक जैसे लाइक एस बी आई की अधिकृत शाखा में खोला जा सकता है। एस एस वाई खाता खोलने के वक्त बच्ची का बर्थ सर्टिफिकेट पोस्ट ऑफिस या बैंक में आपको देना जरूरी है, मैंडेटरी है। इसके साथ ही बच्ची और अभिभावक जन यानी उनके पेरेंट्स के पहचान और पते का भी प्रमाण देना जरूरी होता है। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं सुकन्या समृद्धि योजना में कितने बेटियों के लिए खाता खोल सकते हैं। दोस्तों, आप अधिकतम दो बेटियों के नाम एस एस वाई खाता खुलवा सकते हैं, लेकिन अगर दूसरी बेटी के जन्म के समय जुड़वा बेटी हो तो तीसरा एस एस वाई खाता भी आप खुलवा सकते हैं। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं सुकन्या समृद्धि खाता में कितना रुपये से हम स्टार्ट कर सकते हैं इस स्कीम को। तो दोस्तों, मिनिमम कम से कम आप टू फिफ्टी रुपये यानी अढ़ाई सौ रुपये के जमा के साथ आप एस एस वाई अकाउंट खोला जा सकता है। वहीं दोस्तों, मैक्सिमम आप इस स्कीम में डेढ़ लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं इन ए सिंगल फाइनेंशियल ईयर। दोस्तों अब जान लेते हैं कि SSY मैच्योरिटी पीरियड कितना होता है। दोस्तों Sukanya Samriddhi Yojana की जो अवधि है बालिका के 21 वर्ष के होने या 18 वर्ष की आयु के बाद उसकी शादी होने तक होती है। हालांकि यह निवेश आपको अकाउंट खोलने की तारीख से 15 साल तक ही आपको करना है, यानी आपको पैसा 15 साल ही जमा करना है। इसके बाद अकाउंट में मैच्योरिटी तक ब्याज मिलता रहेगा, भले इस इसमें कोई डिपॉजिट न किया गया हो, लेकिन आपको पैसा जमा 15 साल तक करना है, लेकिन आपको मैच्योरिटी पूरा होगा 21 साल में। दोस्तों इस स्कीम के खास बात यह है कि अगर आपको कुछ पैसों की ज़रूरत है और आप इस अकाउंट से कुछ पैसा निकालना चाहते हैं तो आप निकाल सकते हैं, लेकिन भारत सरकार ने इसके लिए एक कंडीशन रखी है। जैसे कि आप SSY खाते में 18 साल की उम्र के बाद बच्चे की हायर एजुकेशन के लिए आप पैसा निकाल सकते हैं, 50% तक आप निकाल सकते हैं पैसा, ओनली फॉर हायर एजुकेशन। दोस्तों आप जान लेते हैं कि भारत सरकार इस स्कीम के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट दे रही है अभी फिलहाल। तो दोस्तों latest SSY interest rate 2024 में अभी 8.2% चल रहा है फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल टू थर्टीएथ जून 2024। दोस्तों अब जान लेते हैं रिटर्न्स के बारे में कि 21 साल के बाद आपको कितना मैच्योरिटी पूरा होगा, यानी आपको कितना पैसा मिलेगा। तो दोस्तों अगर कोई व्यक्ति मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए यानी 1.5 लाख रुपए जमा करता है 15 साल तक, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को उनहत्तर लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपया मिलेगा उसके खाते में। दोस्तों इस स्कीम के ऊपर आप टैक्स भी बचा सकते हैं एटीसी के अंतर्गत, डेढ़ लाख या रुपीज डेढ़ lakh under section eighty C of the income tax act. दोस्तों इस स्कीम की खास बात यह है कि मैच्योरिटी पूरा होने के बाद जो भी पैसा आपको मिलेगी वो पूरा टैक्स फ्री होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी आपके लिए वैल्यूएबल होगी। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच और मेरे इस चैनल Report Panda को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.